आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ आलू के पराठे कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ। इस तरह से बनाए गए पराठे एकदम परफेक्ट बनेंगे। आप कितनी भी स्टफिंग करें वो बाहर नहीं निकलेगी और एकदम बढ़िया सॉफ्ट पराठे बन करके तैयार होंगे। आलू पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम डो बना करके तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ सबसे पहले आटा लिया है। मैंने यहाँ दो कप आटा लिया है। क्वांटिटी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिएगा। नमक को आप इसमें अच्छे से मिक्स कर लें। नमक मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं एक बड़ा चम्मच के करीब देसी घी। आप इसमें घी या फिर रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं मोइन के लिए। मोइन डालने से क्या होगा, पराठे आपके बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। मोइन को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद ऐड करेंगे पानी। आपको थोड़ा गर्म पानी ही यूज़ करना है और गर्म पानी आपको इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है और एकदम से पतला डो बना करके तैयार करना है। बिल्कुल भी हार्ड नहीं होना चाहिए। आप जितना सॉफ्ट की रोटी बना सकते हैं उतना ज़्यादा सॉफ्ट आपको इसका डो तैयार करना है। अच्छे से नीड करते हुए हमने ये बिल्कुल सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लिया है। आप देख पा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आलू पराठे बनाने के लिए कि आपको बिल्कुल सॉफ्ट डो ही लगाना है। अब हम इसे साइड रख देते हैं और इसकी स्टफिंग बना करके तैयार करते हैं। स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर छः से सात आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए और पील ऑफ किए हुए। इसे आपको कद्दूकस नहीं करना है, हाथों से ही इस तरह से फोड़ लें, मोटा मोटा ही रखना है थोड़ा। और आलू को आपको इस तरह से फोड़ने से पहले आपको इसे हल्का ठंडा कर लेना है। गरम गरम आलूओं को इस तरह से ना फोड़ें, पहले आप इन्हें हल्का ठंडा कर लें, उसके बाद इन्हें इस तरह से मैश कर लें हाथों से। पूरी तरह से मैश नहीं करना है, हल्का हल्का मोटा ही रखना है, जिससे एकदम ढाबा स्टाइल आपके पराठे बनेंगे। आलू को मैश करने के बाद ऐड करेंगे हम इसमें प्याज। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम बारीक कट करके इसमें ऐड किया है। क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे बारीक कट किया हुआ हरा धनिया, वो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है आलू के पराठों में। और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का मिक्सचर, जिसे मैंने कूट कर तैयार किया है, जिसमें तीन से चार हरी मिर्चें हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से छः लहसुन की कलियों को अच्छे से कूट लिया है आपस में। और अब इन सभी चीज़ों को आपको आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप अदरक लहसुन नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से ड्राई मसाले, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, एक छोटी चम्मच नमक और आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को आपको हाथों में इस तरह से हथेली में क्रश करके डालना है, जिससे इसका फ्लेवर अच्छे से आएगा।
सभी चीज़ें ऐड करने के बाद आलू के साथ इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आलू पराठे बनाने के लिए हमारी स्टफिंग रेडी है और डो हमने पहले से रेडी करके रखा हुआ है। तो अब हम पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। जो हमने डो नीड करके रखा हुआ था, उसे आपको एक बार और हल्का सा नीड कर लेना है। हल्का नीड करने के बाद अब आपको इसकी लोई निकाल लेनी है छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेनी है। जिस भी साइज़ के आप पराठे बनाना चाहते हैं, उस हिसाब से इसकी लोई तोड़ लें। लोई बनाने के बाद आपको इस लोई को सूखे आटे से अच्छे से कवर कर लेना है और अंगूठे और उंगलियों की मदद से आपको इसे अच्छे से गोल गोल शेप दे देनी है। उसके बाद जो आपने स्टफिंग बना करके तैयार की थी, वो स्टफिंग आपको इसमें भरनी है। ये देखिए, खूब सारी स्टफिंग आपको लेनी है और सेंटर में इस तरह से रख देनी है। स्टफिंग लेने के बाद आपको इस स्टफिंग को चारों तरफ से लोई से कवर करना है, आटे से कवर करना है, इस तरह से आप देख पा रहे हैं। और जो एक्सेस आटा रह जाता है उसे आपको हटा लेना है और हल्के हाथों से गोल गोल घुमाते हुए आपको फिर से लोई बना लेनी है। इस तरह से सूखा आटा लेकर के इसको हल्के हाथों से प्रेस करना है। उसके बाद आपको इसे बेल लेना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, हल्के हाथों से आपको इसे बेलना है। और आप देख पा रहे हैं हमने कितनी सारी स्टफिंग भरी थी इस पराठे में और थोड़ी सी भी स्टफिंग बाहर नहीं आ रही है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये पराठा बन करके तैयार हो रहा है। और ऐसा नहीं है कि हमने मोटा पराठा बनाया है, एकदम पतला पराठा है। अच्छे से बेल लेने के बाद आपको इसे तवे पर डाल देना है। स्टार्टिंग में आपको गैस की फ्लेम को थोड़ा हाई रखना है, हाई टू मीडियम रखना है। एक तरफ से सिक जाने के बाद, हल्का सिक जाने के बाद आपको इसे पलट देना है और इसके ऊपर अच्छे से घी लगा देना है। आप चाहें तो पराठे तेल में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर देसी घी में ये पराठे बना रही हूँ, जिससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और हेल्थ के लिए भी बढ़िया रहते हैं। दूसरी साइड से भी जब आपका पराठा हल्का पक जाता है तब आपको इसे फिर से पलट कर घी लगा देना है। घी लगाने के बाद हम इसे फिर से पलट लेंगे और इसे आपको तब तक पकाना है जब तक कि एक साइड से पूरी तरह से अच्छे से पक नहीं जाता। और जब आप इस पराठे को घी लगाने के बाद सेक रहे हैं तो आपको इसे ध्यान रखना है कि आपको इसे हल्का प्रेस करते हुए सेकना है, जिससे ये अंदर तक अच्छे से पके। आप देख पा रहे हैं पराठा हमारा एकदम अच्छे से पक करके फूल रहा है, कहीं से भी फटा नहीं है और बहुत ही बढ़िया पराठा बना है। बहुत अच्छे से भर भर के हमने इसमें स्टफिंग भी करी है। अब आपको इसे एक प्लेट में निकाल लेना है और बाकी सभी पराठे भी हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। सेम प्रोसेस में आपको लोई लेनी है, सूखा आटा लगाकर इसको हल्का सा फैला लेना है हाथों से और बीच में आपको स्टफिंग भर लेनी है। जितनी भी स्टफिंग आप भरना चाहते हैं पराठे में उस हिसाब से आपको स्टफिंग लेनी है और चारों तरफ से स्टफिंग को आटे से कवर कर लेना है, एक्सेस आटे को निकाल देना है। और स्टफिंग भरने के बाद अब आपको इसे हल्के हाथों से बेल लेना है, सूखा आटा बीच बीच में लगाते हुए।
और ये देखिए दूसरा पराठा भी हमने अच्छे से बेल लिया है, कहीं से भी स्टफिंग बाहर नहीं निकली है, पराठा फटा नहीं है। बहुत ही बढ़िया तरीके से पराठा बन गया है, चारों तरफ स्टफिंग फैल गई है। अब आपको इसे तवे पर डाल देना है और सेम तरीके से उलट पुलट करते हुए, घी लगाते हुए इसे आपको अच्छे से पका लेना है और आपके ये पराठे जो हैं वो बन करके तैयार हो जाएंगे। आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया पराठा बन करके तैयार हुआ है। अगर आपको भी इन पराठों को देखकर मुंह में पानी आ रहा है तो जल्दी से जाइए अपने किचन में और इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। यकीन मानिए मेरे बताए गए तरीके से आप इन पराठों को बनाएंगे तो बिल्कुल इसी तरह से बढ़िया पराठे बनकर के तैयार होंगे और टेस्ट में भी कोई जवाब नहीं है, बहुत ही बेहतरीन पराठे बनेंगे। हमने आटे में मोयन डाला था जिससे आपके पराठे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कितने ज़्यादा सॉफ्ट, मक्खन जैसे सॉफ्ट हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। सर्विंग के लिए मैंने यहाँ पर हरी चटनी, दही लिया है। मक्खन के साथ भी आप इन पराठों को सर्व कर सकते हैं। जैसे आपको खाना पसंद है चाय के साथ, वैसे आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगेंगे ब्रेकफास्ट में, लंच में, जब भी आपका मन करे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ देखते रहने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा। आप इस टेस्टी और डिलीशियस आलू के परांठों का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।